आज पुनुर्थान के दिन की पवित्र सभा है मुझे आशा है कि इस दोफेर की आराधना के द्वारा आप परमेश्वर से बहुत अधिक अनुग्र और आशिश प्राक्त करेंगे आज आएए हम पुनुर्थान और आत्मीक दे शिर्षक उब्देश के तहत मसी की शिक्षाओ का अधियन करें जब हम प्रतम चर्च के इतिहास को देखते हैं तो पुनुर्थान वास्तों में महत पूर्ण था पुनुरुत्थान की आशा का प्रतम चर्च के संतों के विश्वास पर बहुत प्रभाव पड़ा था किसी भी कठिनाई के बावजुत वे बिलकुल भी नहीं डरे उनके पास इस दुनिया के दर्द और पीडा के बजाए आने वाली दुनिया की आशा थी इसके पीछे की प्रेरक शक्ती येशु का पुनुरुत्थान था इसके बारे में इबराणियों के लेखक ने इस प्रकार लिखा कितने तो मार खाते खाते मर गए और चुटकारा ना चाहा इसलिए की उत्तम पुनुरुत्थान के भागी हो आज आईए हम एक साथ उस दृष्य की जाच करें ताकि हम उस भविष्य के लिए अधिक से अधिक आशा रख सकें जिसे परमेश्वर ने स्वर्ग में हमारे लिए तैयार किया है आईए हम इबरानियों अध्याई 11 आयत 33 को देखें इबरानियों अध्याई 11 आयत 33 इन्होंने विश्वास ही के द्वारा राज जीते, धर्म के काम किये, प्रतिग्या की हुई वस्तुए प्राप्त की, सीहों के मूँ बंद किये, आग की ज्वाला को थंडा किये, तल्वार की धार से बच निकले, निर्बलता में बलवन्थ हुए, लड़ाई में वीर निकले, विदेशियों की फोजों को मार बगाया, स्तरियों ने अपने मरे हुऊ को फिर जीवित पाया, कितने तो मार खाते खाते मर गए, और क्या, छुटकारा ना चाहा, इसलिए कि उत्तम पुनृत्थान के भागी हो, भले ही उन्हें गंबी रूप से पीडित किया गया, लेकिन उन्होंने छुटकारा ना चाहा, दूसरे शब्दों में उन्होंने केवल उन शणों से बचने के लिए कोई बाहाना नहीं बनाया, इसके पीछे क्या कारण था, यह धर्मियों के पुनृत्थान में बाग लेने के लिए था, इस प्रकार येशु के पुनृत्थान का प्र और कोड़े मारे गए। लेकिन उन्होंने छुटकारा ना चाहते हुए सभी प्रकार की कठिनाईयों का सामना किया। यह कैसे संभव हुआ। ऐसा इसलिए था क्योंकि वे पुन्रुत्थान में विश्वास करते थे। उनका मानना था कि भले ही उनकी दे इस पृत्वी पर मर जाए, फिर भी परमेश्वर उन्हें जिलाएंगे। उन्हें आशाथी की पुन्रुत्थान की सुबव उन्हें मसी के राज्ज में एक शाही याजग बना देंगे। इस वज़से परमेश्वर ने उनके विश्वास का वर्नन कैसी किया। प्रकाशित वाक्य की साथ कलिस्याओं की भविश्वानी में इसे इफिसुस की कलिस्या के रूप में वर्नित किया गया है क्योंकि उनका विश्वास सबसे चाहने योग्य था। लेकिन जैसे जैसे समय बीतता गया, पुनुरुत्थान और स्वर्ग की आशा धुन्दली होती गई परिणाम स्वरुप, उनका ध्यान, सांसारिक चीजों की और अधिक से अधिक स्तानांत्रित हो गया जिससे प्रथम चर्च का विश्वास फीका पड़ गया सभी लोगों, मसी के पुनुरुत्थान की महिमा वास्तों में उलेखनी है लेकिन हमें ये कभी नहीं भूलना चाहिए कि पुनुरुत्थान में हमारा विश्वास नहीं वाचा के सत्य का मूल है हमें केवल इस पृत्वी के शनिक सुक के लिए नहीं जीना चाहिए उस अनन्द दुनिया के बारे में सोचिये, जिसे पिता और माता ने हमारे लिए तैयार किया है, परमेश्व ने कहा, मैं तुमारे लिए जगत तैयार करने चाता हूं, और यदि मैं जाकर तुमारे लिए जगत तैयार करूं, तो फिर आकर तुम्हें अपने यहां ले जाओं पुरुथान की तरफ अविनाश को पहनेगा। हम आश्चरे करते हैं, वो शंड कैसा होगा, चोकि हमने पहले कभी इसका अनुभव नहीं किया है। इसलिए हम उस शंड को बेसबरी से इंतजार करते हैं। इसलिए हमारे लक्ष और मूल्य संसार से अलग होने चाहिए। हमें इसाई होने पर गर्व करना चाहिए। हम पवित्र आत्मा के इस यूग में एलोहिम परमेश्वर पर विश्वास करते हैं। आईए हम याद रखें कि हम पिता परमेश्वर और माता परमेश्वर पर विश्वास करने की सबसे सम्मान जनक स्तिती में हैं। ऐसा करते हुए आईए हम आज पुनृत्थान के महान अर्थ को उत्कीर्ण करें। इस पृत्वी पर रहते हुए हमें कटिनाईयों का सामना करना पड़ सकता है। फिर भी आईए हम सांसारिक मामलों पर ध्यान केंद्रित न करें। हमें स्वर्ग के राजज को कभी नहीं भूलना चाहिए और हमें इसे कभी नहीं छोड़ना चाहिए। आईए इबरानियों अध्याए 11 के द्वारा एक बार फिर इसकी पुष्टी करें। तलवार से मारे गए। वे कंगाली में और कलेश में और दुख भोगते हुए, भेडों और बकरियों की खाले ओडे हुए, इधर उदर मारे मारे फिरे, और जंगलों और पहाडों और गुफाओं में और पृत्वी की दरारों में भटकते फिरे, संसार उनके योग्य ना ऐसा विश्वास कहां से आया। इसका प्रमान आयत 35 में मिलता है। स्त्रियों ने अपने मरे हुऊ को फिर जीवित पाया। और इसलिए कि उत्तम पुनृत्थान के भागी हो। हम इन दो अन्शों में प्रमान पा सकते है। प्रतम चर्च के संतों को स्वर्ग की आशा थी। इस प्रित्वी पर जीवन आरामदायक हो सकता है। लेकिन यदि ऐसी सुविदा स्वर्ग के मार्ग में बादा डालती है, तो हमें इसे अस्विकार करने का विश्वास रखना चाहिए। यह प्रित्वी स्वर्ग तक पहुचने की एक प्रक्रिया मात्र है। यह हमारी मंजिल नहीं है। प्रतम चर्च के संतों की यह मान सिकता थी। उन्होंने मसी के जीवन का पालन किया और अपने विश्वास को बनाय रखा। इसलिए परमेश्व ने कहा कि उनका विश्वास सबसे उज्वल था। यह जाचने पर कि उनके पास ऐसा उज्वल विश्वास कैसे आया। तो उनके पास पुन्रुत्धान की आशा थी। फिर जब हमारा पुणृत्थान होगा तो हमारे पास कौन सा रूप होगा? येशु ने हमें सिखाया कि हम स्वर्ग में स्वर्ग दूतों के समान होंगे हम फिर इस शरीर के तंबू में नहीं रहेंगे फिर आईए हम 2000 वर्ष पहले येशु के पुन्रुतान के बाद के विबिन कारियों की जाज करें आईए हम लुका ध्याय 24 पर जाए आईए हम लुका ध्याय 24 आयत 13 पर एक नज़र डाले उसी दिन उनमें से दो जन इमाउस नमके गाउ को जा रहे थे जो येरुशलेम से कोई साथ मिल की दूरी पर था वे इन सब बातों पर जो हुई थी आपस में बातचीत करते जा रहे थे और जब वे आपस में बातचीत और पुछताच कर रहे थे तो येशु आप पास आकर उनके साथ हो लिया परन्तु उनकी आखे ऐसी बंद कर दी गई थी कि उसे पहचान न सके ये कहने का कोई अर्थ नहीं है कि उनके जेलों ने उने नहीं पहचाना उनकी आखे ऐसी बंद कर दी गई थी कि उसे पहचान न सके उसने उनसे पूछा, ये क्या बात है जो तुम चलते चलते आपस में करते हो, वे उदास से खड़े रह गए। ये सुनकर उनमें से किलोपाउस नामक एक विक्ती ने कहा, क्या तु येरुशलेम में अकेला पर्देशी है, जो नहीं जानता कि इन दिनों में उसमें क्या क्या वक्ता था और प्रधान याजकोर हमारे सरदारों ने उसे पकड़वा दिया कि उस पर मृत्यू की आग्या दी जाए और उसे कुरूस पर चड़वाया। इमाउस तक 11 किलोमीटर चलते हुए, वे येशु को कैसे नहीं पैचान सके? सभी लोग, आपको क्या लगता है? ऐस इसलिए था क्योंकि येशु अपनी पुनृत्तान की दे में थे. येशु ने हमें सिखाया कि पुनृत्तान के समय हम स्वर्ग में स्वर्गदूतों के समान होंगे. उस समय येशु इस आवस्ता में थे. जैसे ही उन्होंने रोटी तोड़ी और उन्हें दी, उनकी आखे खुल गई और उन्होंने मैसूस किया, आ, ये येशु है. जब उन्होंने उन्हें पैचान लिया, तो वो गायव हो गए. परमेश्यों ने हमें बताया कि हम भी ऐसी आत्मीक दे में बदल जाएंगे. आईए योहना अध्याई 20, आयत 19 के साथ जारी रखे. योहना अध्याई 20, आयत 19. उसी दिन, जो सप्ता का पहला दिन था, संध्या के समय, अर्थात्पुनृत्थान के दिन की शाम को, जब वहां के द्वार जहां चेले थे, यहुदियों के डर के मारे बंद थे. अंग्रेजी बाइबल्स पश्रूप से कहती है कि धरवाजे में ताला लगा था, ताकि कोई अंदर न आ सके. उन्होंने न केवल धरवाजे बंद किये, बलकि उन्हें ताला बंद किया. आईए हम फिर से आयत 19 देखें. उसी दिन जो सप्ता का पहला दिन था, संध्या के समय, जब वहां के द्वार जहां चेले थे, यहुदियों के डर के मारे बंद थे, तब येशु आया और उनके बीच में खड़ा होकर. उन्होंने दर्वाजे ताला बंद कर दिये, और किसी ने उन्हें नहीं खोला, लेकिन येशु अचानक प्रकट हो गए. अपने पुनृत्तान के बाद येशु आत्मीक दे में गूमें. उन्होंने दो चेलो को उसे पहचानने से रोका. उन्होंने उन्हें रोटी तोड़कर आत्मग्ञान भी दिया. जब उन्होंने उन्हें पहचान लिया, तो वो गायब हो गए. इसके अलावा, जब चेले एक साथ थे, तो दर्वाजे बंद थे. येशु आए और उनके बीच प्रकट हुए. आईए हम फिर से आयत 19 देखे. तुम्हें बेचता हूँ. येकेकर उसने उन पर फूका और उनसे कहा, पवित्र आत्मा लो. जिनके पाप तुम शमा करो, वे उनके लिए शमा किये गए हैं. जिनके तुम रखो, वे रखे गए हैं. हाला कि दर्वाजे बंद थे और किसी ने भी उनके लिए दर्वाजा नहीं खोला, लेकिन येशु चमतकारिक रूप से कमरे में दिखाए दिये. इतना ही नहीं. जब दोनों चेलों ने उन्हें पैचान लिया, तो वे अचानक गायव हो गए. साथी, उन्होंने चेलों के साथ बोजन साजा किया. इस सरख येशु स्वतंत्र रूप से तीसरे और पांचवे आयाम के बीच घुमें. आईए आयत 24 देखे. उन्होंने बाराओ में से एक अर्थार थोमा, जो दीदुमूस कहलाता है, जब येशु आया तो उनके साथ ना था. जब अन्य चेले उससे कहने लगे, हमने प्रभू को देखा है. तब उसने उनसे कहा, जब तक मैं उसके हातों के कीलो के छेद न देख लू, और कीलो के छेदों में अपनी उंगली न डाल लू, और उसके पंजर में अपना हात न डाल दू, तब तक मैं विश्वास नहीं करूँगा. आठ दिन के बाद उसके चेले फिर घर के भीतर थे, और थोमा उनके साथ था, और द्वार बन थे, तब येश्व, यहाँ भी, दरवाजे बन थे, आया और उनके बीच में खड़े होकर कहा, तुमें शांती मिले, तब उसने थोमा से कहा, अपनी उंगली यहाँ लाकर मेरे हाथों को देख, और अपना हाथ लाकर मेरे पंजर में डाल, और अविश्वासी नहीं, परंतु विश्वासी हो, तुमा ने कीलो की निशान और बाले की निशान देखे, यह सुन, उसने सब कुछ देखने के पाद, तुमा ने उतर दिया, है मेरे प्रभू, है मेरे येशु ने उससे कहा, तुने मुझे देखा है, क्या इसलिए विश्वास किया है? धन्य वे हैं, जिनोंने बीना देखे विश्वास किया। क्रिपय येशु के रूप, उनकी गति विदियो और वे कैसे प्रकट होते हैं और गायब हो जाते हैं, इस पर करीब से नज़र ढालिये। क्या ये अद्वुद नहीं है? इसे बहुतिक शरीर होने के रूप में नहीं देखा जा सकता है, और नहीं इसे 100% आत्मिक होने के रूप में देखा जा सकता है। उनके पास तीन आयामी शरीर या पांच आयामी शरीर हो सकता है, जैसा वह चाता है। यह मसी के पुन्रुद्थान के बाद उनकी गति विदियो के बारे में बाईबल का रिकॉर्ड है। आए हम प्रेरितो अध्याए एक आयत 6 के साथ जारी रखे। चालिस तिनों के लिए वह अपने चेलों के सामने ये साबित करने के लिए प्रकट हुए कि उनका पुन्रुद्थान हुआ है। फिर उन्होंने कहा, चुकि तुमने मेरे हाथों पर कीलो के निशान और पंजर पर भाले के निशान को छुआ है, तो तुम्हें मेरे पुन्रुथान के बारे में सभी लोगों को गवाई देनी चाहिए, ताकि मृत्यू से पीडिक सभी लोगों को बचाया जा सके। इस तरह उन्होंने उन्हें प्रचार करने का मिशन सौपा। तुम्हारा काम नहीं, परन्तु जब पवित्रात्मा तुम पर आएगा, तब तुम सामर्ति पाओगे, और यरुशलेम और सारे यहुदिया और सामरिया में और पृत्वी की छोर तक मेरे गवा होंगे। यह कहकर वह उनके देखते देखते उपर उठा लिया गया। यह सबी घटनाएं शारिरिक नियमों द्वारा शाशित लोगों की समझ से परे हैं। वह उनसे बादचीत करते हुए गायब हो गए और फिर अचाना के कमरे में प्रकट हुए जो बंद था। उन्होंने थोमा से कहा कि वह उनकी बाजू पर लगे बाले के निशान और उनके हातों पर कीलो के निशान को छुए और कभी-कभी उन्होंने उनके साथ भोजन भी साजा किया। अंत में मसी ने अपने चेलो को अपना स्वरगा रोहन दिखाया। सच मुझ, क्या बाइबल हमें आशा प्रदान नहीं करती। अपने पुनुत्तान के द्वारा मसी ने हमें अद्बुत दुनिया के अस्तित्व के बारे में बताया। उन्होंने हमें बताया कि ना केवल तीन आयामी दुनिया मौजूद है, बलकि इससे परे एक और दुनिया भी है। इसलिए परमेशुने हमें सिखाया कि हम स्वरग की आशा कभी न छोड़े। क्योंकि इस पृत्वी पर जो कुछ है, वही सब कुछ नहीं है। बात्चित करते वे येशु अचानक गायव हो गए या अचानक एक बंद कमरे में दिखाये दिये। येशु ऐसी चीजे क्यों दिखाते रहे। क्या येशु ने हमें ये नहीं सिखाया कि जिस दुनिया का हम अभी अनुबव कर रहे हैं, उससे परे एक और दुनिया है। येशु चेलों की आखों के सामने उपर उठा लिये गए और एक बादल ने उन्हें उनकी आखों से छिपा दिया। इसके बारे में सोचिए। सभी लोगों क्या आप समझ सकते हैं। पुनृत्थान की बाद मसी ने अपने चेलों को तीन आयामी और पांच आयामी दोनों रूपों में अपनी आत्मीक दे दिखाई और उन्हें सिखाया। जब तुम पुनृत्थान पाओगे तो तुमारे पास ऐसी आत्मीक दे होगी। हमारे शरीर का क्या होगा। लिखा है शरीर नाशवान दशा में बोया जाता है और आविनाशी रूप में जी उठता है। क्या ये पुनृत्थान की बात नहीं कर रहा। आये हम बाई tulee के द्वारा इसकी पुष्टी करे। आये हम पहना कुरंति अध्याय 15, आयत 40 पर जाए। स्वर्गिय दे है啊 परन्तु स्वर्गिय देहों का तेज और है और पार्तिव का और सूर्य का तेज और है, जान्द का तेज और है, और तारगनों का तेज और है, क्योंकि एक तारे से दूसरे तारे के तेज में अंतर है, मुर्दो का जी उटना भी ऐसा ही है, शरीर नाशवान दशा में बोया जाता है, और अविनाशी रूप में जी उटता है, वह अनादर के साथ बोया जाता है, और तेज के साथ जी उटता है, निर्वलता के साथ बोया जाता है, और सामर्थ के साथ जी उटता है, सोभाविक दे बोई जाती है, और आत्मीक दे जी उटती है, जबकि सोभाविक दे है, तो आत्मीक दे भी है, इस तरह मसी हमें अपनी शिक्षाय और आशा देते हैं, ताकि हम आत्मीक दुनिया में लौट सकें। आयत 48, जैसे वह मिट्टी का था, वैसे ही वे भी है जो मिट्टी के है। और जैसा वह स्वर्गिय है, वैसे ही वे भी है जो स्वर्गिय है। और जैसे हमने उसका रूप धारण किया जो मिट्टी का था, वैसे ही, हम क्या धारण करेंगे? उस स्वर्गय का रूप भी धारण करेंगे. और आए हम निमलेकित वचन देखें, आयत पचास, हे भाईयों, मैं यह कहता हूँ कि मास और लहू परमेश्वर की राज्य की अधिकारी नहीं हो सकते हैं, और ना नाश्वान अविनाशी का अधिकारी हो सकता है. देखो, मैं तुम से भेट की बात कहता हूँ, हम सब नहीं सोएंगे, पर तु सब बदल जाएंगे, और ये शन भर में पलक मारते ही, अंतिम तुरी फूकते ही होगा, क्योंकि तुरी फूकी जाएगी और मुरदे आविनाशी तशा में उठाए जाएंगे, और हम बदल जाएंगे. उस समय हम वैसे ही बदल जाएंगे जैसे मसी ने हमें दिखाया. जब मसी ने इमाउस के मार्ग में दो चेलों के साथ बातचीत की तो उन्होंने उन्हें पहचान लिया उस समय येशू गायब हो गए उस कमरे में जहां चेलों ने इस डर से हर दर्वाजे को ताला बंद कर दिया था कि कहीं यहुदी उन्हें तोड न दे और उन्हें पकड न ले येशू अच्छानक प्रकट हो गए उन्होंने उन्हें अपने हातों में कील के निशान और अपने पंजर में बाले का निशान दिखाया एक हफते बाद वो धोमा के सामने प्रकट हुए जो उस समय उनके साथ नहीं था और कहा अपनी उंगली यहां रखो क्योंकि तुमने कहा था कि जब तक तुम ऐसा नहीं करते तब तक तुम विश्वास नहीं करोगे बाद में उसने उनके साथ भोजन भी किया आंत में पुनृत्तान के 40 दिनों के बाद चेलो ने उन्हें जेतुन पाहड पर स्वर्ग पर चड़ते हुए देखा येशु ने इस सत्य को समझाया भोतिक दे आत्मिक दे में बदल जाएगी अंतिम तुरी फूकते ही तुम एक शण में बदल जाओगे आईए हम आयत 53 देखे क्योंकि अवश्य है कि यह नाश्वान दे अविनाश को पहन ले और यह मरनहार दे अमरता को पहन ले और जब यह नाश्वान अविनाश को पहन लेगा और यह मरनहार अमरता को पहन लेगा तब वह वचन जो लिखा है पुरा हो जाएगा जय ने मृत्यू को निगल लिया है है मृत्यू तेरी जय कहा रही है मृत्यू तेरा डंक कहा रहा मृत्यू का डंक पाप है और पाप का बल व्यवस्ता है परन्तु परमेश्वर का धन्यवाद हो जो हमारे प्रभू येशु मसी के द्वारा हमें जैवंत करता है इसलिए है मेरे प्रिय भाईयो द्रड और अटल रहो और प्रभू के काम में सरवदा भढ़ते जाओ क्योंकि ये जानते हो कि तुम्हारा परिश्रम प्रभू में परमेश्वर ने हमारे परिश्रम के बारे में क्या कहा यह कभी भी व्यर्थ नहीं जाएगा परमेश्वर ने हमें सामर्या में और प्रित्वी की छोड तक इस्सु समचार का प्रचार करने का निर्देश दिया क्या हम पाप और मृत्यु के दास होकर दहिनिय मनुष्य नहीं हैं? यहां तक कि प्रथम चर्च के संद भी पुन्रुत्थान की आशा रखने से पहले हर चीछ से ढरते थे लेकिन जब उन्होंने पुन्रुत्थान का एसास किया तो वे अब भयवीत नहीं थे उन्होंने चुटकारा ना चाहा ताकि वे और भी उत्तं पुन्रुत्थान प्राप्त कर सके यदि उन्होंने अंगी कार कर लिया होता, मैं येशुप पर विश्वास नहीं करूंगा तो उन्हें चुटकारा दिया कहा होता लेकिन उन्होंने कहा यदि मैं जीवित रहूं तो और कितने वर्ष जीऊंगा मैं स्रिव 20 साल जीने के लिए अनंत जीवन कैसे छोड़ सकता हूँ वाकई हमें भी ऐसा ही विश्वास रखना चाहिए आज मुझे आशा है कि इस पुंडुत्तान के दिन के द्वारा जब हमने पहली बार सत्यों को ग्रहन किया था तब हमारे पास जो उत्सा ही मान सिकता थी वा भी हम में पुनर जीवित हो जाएगी तक ही हम पिता और माता के राज्य में प्रवेश कर सके जो कभी हमारा राज्य था मैं सभी सदस्यों से इमानदारी से अनुरोद करता हूँ कि वे किसी को भी पीछे छोड़े बिना इस अनंत दुनिया में लोटे हमें पुनर तान की भावना को कभी नहीं खोना चाहिए इसलिए बाइबल हमें सिखाती है प्रभू के काम में सरवदा भढ़ते जाओ क्योंकि यह जानते हो कि तुम्हारा परिश्रम प्रभू में व्यर्थ नहीं है हमारा परिश्रम कभी व्यर्थ नहीं जाएगा यह वास्तों में आमीन है सी उनकी सभी संतानों को हमारे पडोसियों, परिचितों, दोस्तों, परिवार के सदस्यों, कारिस्तलों पर और स्कूल में प्रचार करना चाहिए. आईए हम इस सुन्दर खबर को सभी तक पहुचाए. इसके द्वारा मैं आज के उप्देश को समाप्त करना चाहूंगा. आपका बहुत बहुत धन्यवाद.